हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए स्टूडेंट, आज क्लास +2 क्लास का हमारा टॉपिक है higher order derivatives. Implicit functions और लॉगरिथम फंक्शंस, पैरामीट्रिक फॉर्म हम ऑलरेडी डिस्कशन में ला चुके हैं। तो अब higher order derivatives के बारे में आज बात करेंगे। एग्जाम्पल के साथ ही ज़्यादा बात करेंगे क्योंकि हायर ऑर्डर में एग्जाम्पल के साथ काफ़ी ट्रिक्स लगानी पड़ जाती हैं। तो जो ट्रिक्स आपको बताई जाएंगे वो काफ़ी यूनिक ट्रिक्स होंगी, उनके ऊपर ध्यान दीजिएगा। पहले तो हायर ऑर्डर डेरिवेटिव को बेटा एक बार समझ लीजिए कि higher order derivatives है क्या। देखिए है कुछ नहीं है इसमें, डेरिवेटिव का अगेन डेरिवेटिव है। मान लीजिए कोई भी फंक्शन था एफ एक्स, आपने उसका डेरिवेटिव ले लिया एक बार, तो एफ एक्स का डेरिवेटिव जब आपने लिया तो एफ डैश एक्स कहलाएगा। तो 4 वैसे ही था आपका, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव कितना होगा, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव बेटा आपका बन जाएगा, जैसे इसका 4x³ का कितना बन जाएगा 3x², तो 4 × 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 बन जाएगा, 2x का डेरिवेटिव 1 बन जाएगा, 6 कांस्टेंट है इसका 0 बन जाएगा, ठीक है। तो 4 3 12x, 12x² plus 2 और कांस्टेंट 0 ही हमारे पास। इसका डेरिवेटिव का अगेन अगर मैं डेरिवेटिव लूंगा तो वो डबल डेरिवेटिव कहलाएगा। इसको मैंने एफ डैश एक्स से डिनोट किया, ऐसे डिनोट किया जाता है। इसको 12 है, एक्स स्क्वायर का 2x बनेगा तो 2 उसके 12 से मल्टीप्लाई होकर 24x बन जाएगा, ठीक है। और 2 कांस्टेंट है उसका फिर से 0 बन जाएगा बेटा। तो अगेन जब एफ डबल डैश एक्स है उसका डेरिवेटिव मैं तीसरी बार लूंगा तो उसको एफ ट्रिपल डैश एक्स के नेम से लिखा जाएगा। 24 वैसे ही रहेगा, एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है 1 होता है, तो 24 × 1 करेंगे तो आपके पास 24 आ जाएगा। तो ये 3 टाइम्स डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव का अगेन डेरिवेटिव, और भी बहुत सारे हो सकते हैं, कंटिन्यू चलता जाता है जितनी बार आपको अकॉर्डिंग टू the question में पूछा जाता है। अब मान लीजिए आपके पास फंक्शन था उसका डेरिवेटिव एक बार लिया तो उसको एफ डैश एक्स लिखा जाएगा, दोबारा फिर डेरिवेटिव लिया तो उसको एफ डबल डैश एक्स लिखा जाएगा, तीन बार डेरिवेटिव लिया तो उसको एफ ट्रिपल डैश एक्स लिखा जाएगा। इसी की अलग अलग फॉर्म भी है, f double dash f single dash x को d y by d x से भी लिखा जा सकता है, ठीक है, और उसको वाई डैश से भी लिखा जा सकता है। एफ डबल डैश एक्स को d square y upon d x square लिखा जाता है और इसको वाई डबल डैश के नाम से भी जाना जाता है। एफ ट्रिपल डैश एक्स को d cube y upon d x cube लिखा जाता है और इसको वाई ट्रिपल डैश के नेम से भी जाना जाता है, ठीक है। सो ऑन आगे चलता जाएगा अकॉर्डिंग टू the question जो आपको पूछा जाएगा आपको उसी फॉर्म में उसको ड्राइव करके बताना होगा। क्वेश्चन करते हैं। मान लीजिए बेटा आपके पास ये जो फंक्शन है, ये जो फंक्शन है बेटा आपके पास y is equal to a cos log x plus b sin log x, तो आपको ये प्रूफ करने के लिए बोला गया है कि आपने ये वाली चीज़ प्रूफ करनी है। देखिए बहुत से स्टूडेंट मुझे कहते हैं कि या तो आप आपके पास y already given है, ठीक है, तो d by d x एक बार निकाल लेंगे सर, फिर डबल डेरिवेटिव निकाल लेंगे उसका, d square y by d x square, जो आंसर आएगा वो इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो सारा आंसर सॉल्व करके प्लस माइनस करके जीरो आ जाएगा। यस, ये भी सही तरीका है, लेकिन वो बहुत टाइम ले जाता है आपका एग्जाम में। तो हायर ऑर्डर में हमारे पास इतना टाइम होता नहीं है वहाँ पर कि हम इतने क्वेश्चन को इतना टाइम दे पाएँ, तो वहाँ पर ट्रिक्स ही अप्लाई करनी पड़ती है आपको। तो इस क्वेश्चन में मैंने देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि d square y by d x square तक हायर डिग्री लेके गया है वो डेरिवेटिव। तो यहाँ पर अगर d square y by d x square है तो ये तो गारंटी है कि इस समय दो बार डेरिवेटिव तो लेना ही पड़ेगा आपको। तो y का बन गया d y by d x a, और log cos x का डेरिवेटिव क्या होगा पता ही होगा आपको, log cos x, log को लिख देंगे 1 अपॉन cos x, और cos x का जो सॉरी ये log cos x था ये फंक्शन, इसका डेरिवेटिव है cos log x, cos का डेरिवेटिव होगा माइनस साइन log x, और log x का दोबारा डेरिवेटिव कितना होगा बेटा 1 बाय x। तो यानी a cos log x का a constant है, उसका डेरिवेटिव कितना बना minus sine log x upon में उसके x, तो मैंने यहीं पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो ऐसे ही b sine log x का डेरिवेटिव कितना होगा cos log x, cos log x, और log x का डेरिवेटिव कितना होगा दोबारा से 1 बाई x बन जाएगा, तो वो मैंने यहीं पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने सिंगल टाइम डेरिवेटिव ले लिया है, अब इसका दोबारा से डेरिवेटिव लेना है। यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान दीजिए कि x इसके नीचे भी आया है और x इसके नीचे भी आया है, तो x मैंने कॉमन निकाल के एलसीएम ले लिया उसका, और उस x को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ पर लेके आऊँ अगले स्टेप में, ठीक है, समझ गए ना आप। इस x को एलसीएम ले लिया और इस x को मल्टीप्लाई करके हम उस वाली साइड पर ले गए। तो अब x dy by d x और minus a sine log x plus b cos log x है, इसका अगेन से डेरिवेटिव लेना है आपने, dy by d x with respect to x again करना है। अब यहाँ पर आप ध्यान देना, बहुत से स्टूडेंट मिस्टेक कर जाते हैं। यहाँ पर क्या होने वाला है बेटा, ध्यान से देखिए कि यहाँ पर आपके पास जो फंक्शन है x dy by d x, ये दो फंक्शन है, ये इनका डेरिवेटिव जब हम करेंगे तो यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगेगा डबल डेरिवेटिव का, ठीक है। तो डबल डेरिवेटिव का रूल क्या कहता है, u as it is, x as it is, ठीक है। dy by d x का अगला डेरिवेटिव क्या होगा, v का derivative, dy by d x से अगला डेरिवेटिव क्या होता है, d square y by d x square plus v वैसे ही है, v वैसे ही है, dy by d x वैसे ही है, और x का डेरिवेटिव कितना होगा 1। तो u derivative of v plus v derivative of u, okay. तो प्रोडक्ट रूल लगा है लेफ्ट हैंड साइड पर, ओके।
D by D x का अगला डेरिवेटिव डबल डेरिवेटिव होगा ना। ये देखिए हमें पिछली स्लाइड में क्या पढ़ा है, d by D x का अगला derivative d square by d x square होगा, उससे अगला होगा d cube y by d x cube, so on, ये आगे चलता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड पे डेरिवेटिव ले लिया, राइट हैंड साइड पे भी ले लेते हैं। Minus a sine log x का डेरिवेटिव क्या होगा, कॉस लॉग एक्स, और लॉग एक्स का दोबारा डेरिवेटिव कितना होगा, 1 बाई एक्स, जैसे मैंने इसको सॉल्व करके दिखाया था आपको, ठीक है। तो ऐसे ही b वैसे ही रहेगा, कॉस लॉग एक्स कितना होगा, कॉस का कितना बन जाएगा भाई, माइनस साइन लॉग एक्स, और लॉग एक्स का डेरिवेटिव कितना होगा, 1 बाई एक्स, ठीक है। अब यहाँ पर x क्या है, फिर नीचे आ गया कॉमन, इस x को फिर मैं क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा इस साइड पे, दोनों साइड पे। इस x को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा लेफ्ट हैंड साइड पे तो x को x के साथ करेंगे x square आ जाएगा, x को dy by D x के साथ करेंगे तो x dy by d x आ जाएगा। Minus a cos log x minus b sine log cos x जो है उसमें से माइनस के साइन को मैंने क्या किया, बाहर रख लिया। राइट हैंड साइड पे x को तो एलसीएम लेके मैं उधर ले गया, ये पूरा उधर जाके मल्टीप्लाई हो गया इसके साथ, ठीक है। और minus a cos log x minus b sine log x है, माइनस का साइन कॉमन रख लिया मैंने, तो a cos log x plus b sine log x। अच्छा, a cos log x plus b sine log x किसकी वैल्यू है, ये तो इक्वेशन नंबर y की वैल्यू है। A cos log x plus b sine log x की जगह पर क्या लिखा जा सकता है, y लिखा जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर इस पूरी इक्वेशन को जो ब्रैकेट में लिखा है इसकी जगह पर क्या लिख दिया मैंने, y लिख दिया। अब ये माइनस का y अगले स्टेप में अगर इसको मैंने लेफ्ट हैंड साइड पर लेके आना है तो इसका साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो x square d y by d x square plus x d y by d x वैसे ही रहा, माइनस का y उधर जाके क्या बन गया, प्लस का y बन गया, और is equal to में राइट हैंड साइड पे जीरो आ गया। अब आप ध्यान दीजिए कि आपने यही वाली इक्वेशन ड्रॉ करनी थी और ये इक्वेशन बिल्कुल आपने ड्रॉ कर दी है। जब आप वैसी इक्वेशन ड्रॉ कर दो जो आपको प्रूव that में पूछी गई हो तो आपका हायर ऑर्डर का सम का जो सम है वो स्टॉप हो जाता है। तो यानी जो आपको प्रूव करने के लिए बोला था वो आपने प्रूव करके दिखा दिया है। स्टूडेंट यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखनी होगी कि आप उस इक्वेशन में पुट करके आपने जीरो नहीं बना के दिखाया, हमने उस इक्वेशन को ही ड्रॉ करके दिखा दिया। कहाँ से ड्रॉ करके दिखा दिया, जो हमें गिवन इक्वेशन से, गिवन से हमने प्रूव that की इक्वेशन को ड्रॉ करके दिखा दिया। ये ट्रिक ज्यादा आसान रहती है, इसमें कुछ छोटी छोटी ट्रिक्स आती हैं जो मैं आपको आगे भी बता देता हूँ। तो आपने इन तरीकों से ही इसको फॉलो करना है। तो इसको नोट डाउन अच्छे से कर लीजिए और इसको अच्छे से रिपीट भी कर लीजिएगा, ठीक है। अगले सम की तरफ बढ़ते हैं। तो y is equal to हमारे पास बेटा एक अनदर सम है tan inverse x, और पूछा गया है कि 1 plus x square into y2 plus 2x y1। अब y2 double derivative है और y1 का मतलब है d by d x single time derivative. तो ये तो श्योर हो गया कि हमने इस सम में डबल डेरिवेटिव तक जाना है, ठीक है। फिर वही चीज मैं यूज करूंगा, मैंने जो चीज गिवन है गिवन से मैं इक्वेशन को प्रूव that करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो सिंगल डेरिवेटिव की जरूरत पड़ने वाली है। y का डेरिवेटिव कितना बनेगा, y1। अब याद रखिएगा क्वेश्चन में जो पूछा गया हमने भी वही लिखना है, हमें यहाँ पर dy by dx की फॉर्म में नहीं लिखा है रिजल्ट, हमारा fx की फॉर्म में नहीं है, हमारा y1 y2 की फॉर्म में है, तो हमें भी y1 और y2 ही वर्ड लिखने पड़ेंगे। तो y का डेरिवेटिव हो गया y1, tan inverse x का डेरिवेटिव कितना होता है 1 ओवर 1 प्लस एक्स स्क्वायर। तो 1 ओवर 1 प्लस एक्स स्क्वायर जो था उसको मैं इधर लेके क्रॉस मल्टीप्लाई करके 1 plus x square into y1 is equal to में कितना है 1। अब differentiate with respect to again करेंगे, क्यों करेंगे, क्योंकि हमें y2 तक पूछा गया तो डबल डेरिवेटिव तो निकालना पड़ेगा ही। तो यहाँ पर u into we के फॉर्मूला लगेगा, u 1 plus x square वैसे ही v का डेरिवेटिव, v कौन है y1, y1 का डेरिवेटिव अगला क्या सा होगा y2 plus y1 वैसे ही है, v वैसे ही है, और u का डेरिवेटिव लेंगे 1 प्लस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना बनेगा 1 का 0 बन जाएगा, एक्स स्क्वायर का कितना बनेगा 2x, u derivative of v plus v derivative of u, ठीक है। और 1 तो is equal to में कांस्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव कितना बन जाएगा 0 बन जाएगा। डेरिवेटिव दोनों साइड पे लेने हैं आपने, लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे भी। तो बस 1 plus x square into y2 plus y1 को 2x के साथ मल्टीप्लाई करेंगे 2xy1 आ जाएगा, is equal to में 0 है। तो क्या हमें यही इक्वेशन प्रूव करनी थी, यही हमने बनानी थी और यही वाली इक्वेशन हमारी बन चुकी है। तो यहाँ पर हमारा सम ओवर हो चुका है, ठीक है। तो जब भी आपके पास बेटा कोई चीज गिवन हो तो आपने जब उसको नेक्स्ट प्रूव करके दिखाना है तो आपने इक्वेशन को प्रूव करने के लिए इसी ट्रिक्स को अप्लाई करना है। होप को ये वाला क्वेश्चन इजीली समझ में आ गया होगा। अब इनके थोड़े से हायर लेवल के सम्स के ऊपर भी हम।